अगर आप किसी घर के नाम को ही बदल के आप अगर कुछ करना चाहोगे तो ये ना नागवार हमें गुजरेगा। या हम Panthan Panchayat में जी रहे हैं या हम Panchayat Dron Kirani में जी रहे हैं। ये और फुटेज और वीडियो क्लिप आपके सामने है और मैं उम्मीद करता हूं कि सारे मिलजुल के पंचायत में इस नाम को करेक्शन किया जाएगा और Panthan Panchayat का नाम ही Panthan Panchayat रखा जाएगा। तो नहीं, सबसे फर्स्टली आपको मैं एक वीडियो क्लिप दिखाना चाहूँगा और साथ में कुछ फुटेज है जो आपके पास मैं पेश कर रहा हूँ और वीडियो क्लिप और फुटेज देखने के बाद हम आगे बात करेंगे। आप किसी किसी के घर का नाम कैसे भी चेंज कर सकते हैं। मैं आज जो बात करने वाला हूँ वो पंचायत Panthan पे है और Panthan Panchayat पे इसलिए बात कर रहा हूँ कि 15 अगस्त 2023 को एक महा अमृत उत्सव बनाया गया और हर पंचायत में एक शहीदों को याद किया गया और हर आवाम ने, हर पंचायत के उन लोगों ने बड़ा बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने के बावजूद जो उसके रिज़ल्ट आज आपके सामने जो फुटेज में दिख रहे हैं वो इस तरीके के हैं। आपको ये हक कोई नहीं देता कि आप किसी के पंचायत का नाम चेंज करके अपने गांव का नाम उस पर मेंशन कर लो, या अगर ये होना भी था तो जाहिर सी बात है हमारे डीडी साहब मेंबर को पता होता, जाहिर सी बात है चार लोगों के साथ बात की गई होती, जाहिर सी बात है सरपंच साहिबान को पता होता, या कुछ चुनिंदा जो मुअज़्ज़िज़ लोग होते हैं उनको ज़रूर पंचायत का पता होता कि हमारी पंचायत Panthan का नाम जो है वो चेंज होके Dron Kirani रखा जा रहा है। बट नागवार इतनी है, इंसानों में इतना हौसला है कि अपनी मर्ज़ी से माइलस्टोन को बनाया जाता है, उस शहीदी दिवस के ऊपर ये माइलस्टोन लगाया जाता है और माइलस्टोन लगाने के बाद वो चुनिंदा लोग जो अवाम ने चुना है जिनको, चाहे उसमें सरपंच साहिबान हो, चाहे मेंबर साहिबान हो, चाहे हमारे डीडीसी साहिबान हो, वहाँ पे जाके वो फूल अर्पित करते हैं उस शहीदी स्मारक पे और उसका गुणगान करते हैं और एक वहाँ से फुटेज बना के आगे फॉरवर्ड की जाती है कि हमने जो शहीदी दिवस है वो हमने बड़े अच्छे और बड़े धूमधाम के साथ मनाया। मगर उसके साथ साथ उनको ये पता नहीं लगा कि हमारी पंचायत में हमने अपने गले खुद ही काट लिए।
तो ये जो बात मैं आज आपसे करने वाला हूँ, मैं थोड़ा सा भावुक ज़रूर हो सकता हूँ, बट कोशिश करूँगा कि मैं इस बात को बड़े साधारण तरीके से आप तक पहुँचाने की बात करूँ। बात पांचा Panthan Panchayat की है। जो फुटेज और जो क्लिप मैंने आपको स्टार्ट में दिखाया, मैं कोशिश करूँगा उसको बीच में भी दिखाने की। जो भाई नहीं ढंग से देख पाए उसको जूम या वीडियो रोक करके आप देख सकते हो। बात 25 अगस्त की है और 25 अगस्त में जब ये महा अमृत उत्सव मनाया जाता है तो मेरी पंचायत में एक गुर की समाध है। वहाँ पे गुर को, गुर एक हिंदू धर्म में जो है वो बड़ी पवित्र स्थान है और वहाँ पे जो है वन की समाधि वहाँ पे है और वहाँ पे ये माइलस्टोन लगाया जाता है। टेंडर कहाँ से निकलता है? गवर्नमेंट इस पे टेंडर निकालती है और ये हर एक पंचायत में, हर एक जिस जिस पंचायत में जो जो जवान शहीद हुए हैं किसी कारणवश तो उनकी हिस्ट्री वहाँ पे लिखी जाती है कि आखिरकार किस कारण वो शहीद हुए और उन्होंने अपने प्राण कैसे त्यागे। ये काम टेंडरिंग होती है या दिया जाता है, जिस भी ठेकेदार को ये काम दिया गया हो वो काम ये करता है और काम करने के बावजूद को इसका पूजन और हम मान सकते हैं उत्सव मनाया जाता है।
पंद्रह अगस्त।
वहाँ तक बात ठीक थी।
पंद्रह अगस्त।
इसके बाद मेरी जब नज़र वहाँ पे दौड़ी थी तो मैंने उस टाइम में चुप इसलिए बैठा था कि हो सकता है इंसान से गलती होती, जब आप काम करोगे तो गलती ज़रूर होगी, बट उन गलतियों को सुधारा जा सकता है। अगर आपके मन में सच में वो फील है, सच में आप चाहते हो कि मेरे से गलती हुई है, मैं उसको सुधार सकता हूँ, तो मैंने इसलिए मैं चुप बैठा था कि आखिरकार ये करते तो करते क्या है। मगर इस सत्ता का नशा इतना सर चढ़ के बोल रहा है कि से लेके और आज 23 सितंबर तक किसी ने, किसी मेंबर साहिबान ने या किसी पंच साहिबान ने या सरपंच साहिबान ने या डीडीसी साहिबान ने इसको दुरुस्त करने की कोशिश नहीं की।
पंद्रह अगस्त।
फुटेज और क्लिपिंग जो थी वो मेरे पास पहुंच गई थी और मैंने जब इसको फिज़िकली खुद चेक किया था जाके तो वो चीज़ें वहाँ पे मुझे दिखी थी। और मैंने फुटेज जब मेरे पास पहुंची तो मैंने कोशिश की कि मैं अपने सबसे पहले डीडीसी मेंबर जो मनोहर लाल जी, मैंने उनसे बात करने की कोशिश की और उन्होंने ये एक्सेप्ट किया कि हाँ ये ज़रूर गलती हुई होगी उनसे, हम कोशिश करेंगे इसको करेक्शन कर देंगे। उसके बाद मेरा दूसरा फ़र्ज़ बनता था एज ए नागरिक होने के नाते, एज ए अपने पंचायत का नुमाइंदा होने के नाते मेरा फ़र्ज़ बनता था कि मैं सबसे पहले अपने सरपंच को रिपोर्ट करूं।
और वो धर्म मैंने सुबह आज निभाया। मैं जो आज ये वीडियो शूट कर रहा हूँ वो धर्म मैंने निभाया। और सरपंच साहिबान से मैंने जब बात की तो मैंने बड़े अदब के साथ, वो मेरे बुज़ुर्ग हैं, मेरे से बड़े हैं काफ़ी उम्र में, तो मैंने उन बड़े अदब के साथ उनके साथ जब बात की तो बात करके उन्होंने बोला कि जिस कॉन्ट्रैक्टर ने ये काम किया मैं उनको फ़ोन करके आपको फीडबैक दे दूंगा। जब फीडबैक उन्होंने मुझे फ़ोन करके वापस दी तो उन्होंने बोला कि सुजान जी वो बोल रहे हैं कि जो मैंने काम किया है, जो कॉन्ट्रैक्ट, जिस कॉन्ट्रैक्टर ने ये काम, बड़े गौर से सुनिएगा कि सत्ता का नशा जो होता है इंसान को सर चढ़ के कैसे बोलता है। सरपंच साहिबान मुझे ये बोलते हैं कि सुजान जी, मैंने जिस कॉन्ट्रैक्टर ने ये काम किया था मैंने उनको कॉल किया और उन्होंने उनको मैंने ये जब आपकी बात सुनाई तो उन्होंने मुझे आगे से रिप्लाई दी है कि जो मैंने किया है, मैं दोबारा इस बात को आपके साथ रिपीट ज़रूर करूँगा कि जो मैंने वो स्मारक बनाया है, जो शहीदी का स्मारक उन्होंने वहाँ Panthan Panchayat के अंदर बनाया है, वो मैंने जो बनाया है वो बिल्कुल सही है। अगर किसी को अगर किसी को मेरे सरपंच साहिबान के साथ ये बात हो रही थी जो मैं आपके साथ कन्वर्सेशन कर रहा हूँ कि अगर किसी को कोई दिक्कत है तो वो मेरे साथ बात कर सकता है। मैं तो एक छोटा सा आदमी हूँ, अगर मेरे सरपंच साहिबान के साथ अगर वो कॉन्ट्रैक्टर ये बात बोल रहा है तो उसमें लगता है शायद सबसे पहले मेरे सरपंच की उसने तौहीन की है। और तौहीन इस तरीके की की है कि सरपंच साहिबान ज़रूरी नहीं होता कि हर इंसान हर फील्ड में अच्छा हो, मगर कई उन्नीस बीस का फ़र्क हर जगह देखना पड़ता है और गांव देहातों में हमें ऐसे ही चलना पड़ता है। और सरपंच साहब साहिबान जो है घबराए हुए मुझे कॉल करते हैं और मुझे ये फीडबैक देते हैं कि सुजान जी, जब मैंने उनसे बात की तो उन्होंने बोला कि सुजान जी को बोलना कि मेरे साथ बात करें। और मैंने हम्बली रिक्वेस्ट करके सरपंच साहिबान को बोला कि सरपंच जी आप मुझे ये बताइए कि क्या हमारी पंचायत का नाम द्रोण की रानी है या पांथान है? तो उन्होंने आगे से जवाब दिया कि सुजान जी, द्रोण की रानी हमारे पंचायत का नाम नहीं है, हमारे पंचायत का नाम जो है वो पांथान है। और मैंने ये भी रिपीट किया उनको कि क्या सर आप नहीं मानते हो कि ये गलती है या नहीं है? तो उन्होंने भी आगे से ये फीडबैक दी कि हाँ ये गलती है, इस गलती को हम छुपा नहीं सकते। तो कहने का मतलब कि जो इंसान ऐसे भी कॉन्ट्रैक्टर हमारी पंचायत में हैं जो डिसअवे सरपंच को कर रहे हैं, डिसअवे डीडीसी को कर रहे हैं, और इतनी वो डायरेक्ट कांटेक्ट बन गए हैं कि हम जो करेंगे, हम जो कर रहे हैं वो सच कर रहे हैं, बाकी जो पंचायत में नौ सौ वोटर है वो सब बेवकूफ़ है।
तो मेरा वीडियो आपके पास रखने का मकसद ये था कि आप भले ही जो कॉन्ट्रैक्ट आपने लेना है आप लीजिए, हमें कोई एतराज़ नहीं है। आप अपना काम कर रहे हो, आपके पास कॉन्ट्रैक्ट का लाइसेंस है, आपको गवर्नमेंट इशू करती है, आप काम करते हो, मगर आप किसी घर के नाम को ही बदल के आप अगर कुछ करना चाहोगे तो ये नागवार हमें गुजरेगा। तो ये छोटा सा वीडियो मैंने आपके पास रखने की कोशिश की। फैसला मेरे पंच, सरपंच और मेरे डीडीसी के ऊपर है, क्या हम Panthan Panchayat में जी रहे हैं या हम Panchayat Dron Kirani में जी रहे हैं। ये छोटा सा मैसेज और छोटी सी उम्मीद आपके साथ मैं ज़रूर रखना चाहूँगा। और सभी आवाम के पास हाथ जोड़ के मैं हम्बली रिक्वेस्ट करता हूँ कि ऐसे लोगों का बहिष्कार कीजिए और ऐसे लोगों को जो आपका, आपकी जो निशान है उसको गुम करने की कोशिश की जा रही है, आपका जो नाम है उसको गुम करने की कोशिश कर रही है। और इतनी पावर इन लोगों के पास आती कहाँ से है, ये सोचने का विषय है। लड़ाई झगड़ा या अभद्र भाषा यूज़ करके हम एक दूसरे को ना कोसें, इसका सोल्यूशन कैसे निकले उसकी तरफ हम ज़रूर जाएं। तो जो कन्वर्सेशन मेरे साथ हुई, जो हुआ है, मैंने आपके साथ ज़रूर तथ्य रखे हैं और फुटेज और वीडियो क्लिप आपके सामने है। और मैं उम्मीद करता हूं कि सारे मिलजुल के पंचायत में इस नाम को करेक्शन किया जाएगा और Panthan Panchayat का नाम ही Panthan Panchayat रखा जाएगा। तो इन्हीं चंद बातों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं और तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।